नमस्कार दोस्तों। दोस्तों ऐसा माना जाता है कि यदि हमारा पेट साफ है, स्वस्थ है तो हम बीमारियों से मुक्त रहेंगे, और यदि हमारे पेट में किसी न किसी प्रकार की अस्वस्थता है तो बहुत ज्यादा चांस है कि हम नाना प्रकार की बीमारियों की चपेट में बहुत ही आसानी से आ जाएंगे। हमारे पूर्वज भी कह चुके हैं कि आपका पेट खराब होना मतलब एक सौ चौंसठ प्रकार की बीमारियों को सीधे सीधे निमंत्रण देना। और हमने ये सब देखा भी दोस्तों कि जब भी कोई व्यक्ति कब्ज से परेशान होता है तो उसे पाइल्स, फिशर्स वगैरह जो है दोस्तों एक गिफ्ट के रूप में मिल जाते हैं। यदि कोई व्यक्ति जो है वो गैस की समस्या से परेशान है तो धीरे धीरे पूरी तरह से जो है उसे अपचन, indigestion की शिकायत होना, कब्ज बने रहना, खट्टी डकारें आना, ये जो है दोस्तों एक के बाद एक पूरे चक्र में वो व्यक्ति जो है पड़ता जाता है, उसे नई नई तरीके की बीमारियां होती जाती है। दोस्तों हम में से बहुत से ऐसे लोग हैं जो लगातार पेट के फूलने से परेशान हैं। पेट में अफारा सा बनता है, गैस जो है पेट में फंस जाती है, निकल नहीं पाती, गैस जहां जहां जाती है वहां वहां पर उसे जो है दर्द होने लगता है। अलावा बहुत सारे मरीज आपको ऐसे मिलेंगे जो खाना खाने के बाद परेशान रहते हैं, कुछ खाना खाने के पहले परेशान रहते हैं, कुछ खाना खाने के बाद परेशान रहते हैं, कुछ खाना पूरी तरह से पच जाता है उसके बाद परेशान रहते हैं। तो आप देखेंगे कि पेट के केसेस में आपको तरह तरह के मरीज मिलेंगे। किसी में आपको आईबीएस की शिकायत मिलेगी, किसी में आपको अल्सर्स की शिकायत मिलेगी, किसी में आपको पेचिस हो रही है, किसी में पेट में मरोड़ हो रही है, कोई कब्ज से परेशान है तो कोई डिसेंट्री से, दस्त से परेशान है। इस प्रकार आप देखेंगे तो हमारे देश की लगभग 60 से 70% जनसंख्या पेट के किसी ना किसी बीमारी से आपको परेशान मिलेगी। दोस्तों ऐसी कंडीशन में मैंने देखा है कि होम्योपैथिक डॉक्टर्स भी बहुत सारी मेडिसिन का यूज करते हैं, उसके बाद भी उन्हें लगभग 50-60% रिजल्ट तो मिलते हैं, परंतु उनका रिजल्ट का परसेंटेज बढ़ता नहीं है। दोस्तों मैं आपको आज के इस video में एक ऐसी मेडिसिन के बारे में बताने जा रहा हूं जिसको हमने प्रैक्टिकली बहुत सारे मरीजों पर आजमाया और ये जो हमारा परसेंटेज लेवल है ये बढ़ करके 70-80% तक पहुंच गया। इसके बाद हमने इसके साथ हमारी कुछ और मेडिसिन देना चालू की तो इसका परसेंटेज बढ़ करके दोस्तों 90 टू 95% तक पहुंच गया है। मतलब ये यदि 100 पेट संबंधी रोगों के मरीजों को दिया जाए तो 90 से 95 मरीज इससे लाभान्वित होते ही हैं। 2-4-5% दोस्तों हर केसेस में जो है एक्सेप्शन होता है, वहां पर लाभ नहीं होता, परंतु 90 टू 95% रिजल्ट होम्योपैथी में मिलना एक दोस्तों बहुत ही बड़ी बात है। दोस्तों बात करते हैं इस मेडिसिन की, तो इसमें दोस्तों ऐसे कंटेंट डले हुए हैं जो आपको जितना भी मैंने अभी बताया पेट संबंधी समस्याएं, चाहे वो गैस हो, कब्ज हो, अपच हो, डिसेंट्री हो, डायरिया हो, मरोड़ हो, सभी पर वर्क करती है। क्योंकि इसमें जो कंटेंट मिले हैं दोस्तों वो इस प्रकार की समस्याओं के लिए होम्योपैथिक डॉक्टर के दिमाग में आने वाले नंबर 1 कंटेंट है। तो दोस्तों जिस दवा के बारे में मैं बात कर रहा हूं वो है दोस्तों ldd bioscience कंपनी की gasodrop। ये जो ldd bioscience कंपनी का gasodrop है, सबसे पहले हम बात करते हैं इसके कंटेंट के बारे में कि आखिर मैं क्यों इसकी इतनी बड़ाई कर रहा हूं, क्यों इसके रिजल्ट जो है इतने ज्यादा अच्छे हैं। दोस्तों इसमें आपको 4 दवाएं मिली मिलती है। सबसे पहली दवा है पेट संबंधी समस्याओं की सबसे रामबाण दवा nux vomica. दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि ये लो पोटेंसी में मिली है, थ्री एक्स पोटेंसी में, जो मार्केट में आपको इजीली अवेलेबल नहीं होती है। nux vomica का क्या काम है तो आप देखेंगे तो पेट संबंधी जितनी भी दिक्कतें होती है दोस्तों, उसका सबसे बड़ा कारण होता है अनियमित खान पान, अनियमित दिनचर्या, एक्सरसाइज ना करना, लगातार लंबे समय तक एक ही जगह पर बैठे रहना। तो इस प्रकार के केसेस में जो सबसे ज्यादा सूटेबल मेडिसिन है दोस्तों वो है nux vomica. बहुत सारे हमारे भाई लोग, हमारे मित्र लोग जो अल्कोहल का सेवन करते हैं, अल्कोहल का सेवन करने के बाद उन्हें पेट संबंधी समस्याएं पैदा होती है। तो इस प्रकार के केसेस में भी जो नंबर वन मेडिसिन है दोस्तों वो है nux vomica. कब्ज यदि किसी मरीज को बना रहता है, वो टॉयलेट की तरफ जाता है, थोड़ी देर बैठता है, फिर लगता है कि पखाना नहीं आ रहा है, वो वापस आ जाता है, फिर से अनुभूति होती है कि पखाने की तरफ जाना है। इस प्रकार का यदि किसी को कब्ज है, उसकी नंबर वन मेडिसिन है दोस्तों nux vomica. यदि कोई व्यक्ति आईबीएस से परेशान है, यदि कोई व्यक्ति डिसेंट्री से परेशान है, यदि किसी व्यक्ति को बार बार ऐसा लगता है कि उसे दस्त लग रहा है और दोस्तों इस प्रकार के लक्षण जो है पेट के फूलने से परेशान है, खाना खाता है, खाना खाने के बाद दोस्तों उसे दो से तीन घंटे तक लगातार शिकायत बनी रहती है, तो इन सभी मरीजों के लिए नंबर वन दवा दोस्तों nux vomica. चूंकि इसमें nux vomica three x one की लो पोटेंसी में मिली है, इसलिए दोस्तों तुरंत ही वर्क करती है। दोस्तों दूसरी मेडिसिन इसमें मिली है lycopodium. lycopodium पेट में होने वाले अफारा के लिए, गैस के लिए, indigestion के लिए, यदि खाना नहीं पच रहा हो, कई लोग ऐसे होते हैं जो एक या दो कोल खाएंगे और ऐसा लगेगा उन्हें पेट पूरी तरह से भरा गया। खाना खाने के पहले उन्हें भूख लगेगी, पर एक दो कोल खाते ही ऐसा लगेगा उनका पेट पूरी तरह से भरा गया है। ऐसे व्यक्तियों के लिए lycopodium बहुत ही अच्छी दवा है। यदि पेट में गैस दोस्तों पेट के निचले हिस्से में लगातार बन रही है, उसके बाद जो है लेफ्ट की तरफ राइट की तरफ बार बार जा रही है, गैस बाहर नहीं निकल पा रही, यदि बाहर निकलती भी है, डकार भी आती है, तो भी आपको किसी प्रकार का कोई आराम नहीं मिलता। चार से आठ के बीच में आपकी तकलीफें बढ़ जाती है। तो ये सब लक्षण होते हैं lycopodium के। तो ये indigestion, अफारा, गैस सभी केसेस में बहुत अच्छा काम करती है। यदि आपको acidity बन रही है, मुंह में खट्टी डकारें आती है, मुंह तक ऐसा लगता है खाया पिया खट्टा खट्टा पानी वापस आ रहा है, तो वहां पर भी lycopodium बहुत अच्छा काम करती है। और सबसे अच्छी बात है दोस्तों कि lycopodium भी इसमें थ्री एक्स पोटेंसी में मिली है, लो पोटेंसी तुरंत ही वर्क करती है। तीसरी दवा दोस्तों इसमें मिली है एनाकार्डियम ओरिएंटल, ये भी थ्री एक्स पोटेंसी में मिली है। एनाकार्डियम का काम क्या होता है कि जब तक व्यक्ति खाली पेट रहता है उसको पेट में बहुत ज्यादा दर्द होता है, किंतु जैसे ही वो कुछ खा लेता है उसको आराम लग जाता है। इसके बाद जब वो खाया, जब तक पचता नहीं है तब तक उसे आराम रहता है, जैसे ही वो पच जाता है उसके बाद उसे दर्द फिर से शुरू हो जाता है। ये सब देखने को मिलता है दोस्तों यदि अल्सर्स हो रहे हो। अल्सर्स की ये विशेषता पाई जाती है कि आप थोड़ा बहुत अल्सर जो है खाली पेट बहुत दर्द करता है, थोड़ा बहुत आप खा लेते हैं तो आराम लगता है, किंतु बहुत अधिक मात्रा में खा लेते हैं तो भी दर्द होना शुरू हो जाता है। तो इस प्रकार आप देखेंगे तो अल्सर को कवर करने के लिए इन्होंने एनाकार्डियम इसमें डाली हुई है, वो भी थ्री एक्स पोटेंसी में। चौथी दवा है दोस्तों एट्रोपा belladonna three x potency में। एट्रोपा बेलाडोना बहुत ही शानदार दवा है। बेलाडोना के ये लक्षण होते हैं कि कहीं पर भी यदि रक्त का संचय अधिक हो रहा है, कहीं पर भी यदि ऊष्मा यानी हीट ज्यादा उत्पन्न हो रही है, कहीं पर भी यदि सूजन है, कहीं पर भी यदि बहुत ज्यादा जलन है, कहीं पर भी यदि बहुत ज्यादा दर्द है, तो वहां पर सबसे पहली मेडिसिन होती है बेलाडोना, जिसका पूरा नाम है एट्रोपा बेलाडोना। अब दोस्तों यदि आपको पेट संबंधी किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन होता है, यदि आपको गैस्ट्रिक म्यूकोसा में किसी भी प्रकार का इन्फ्लामेशन है, आपने किसी भी प्रकार का खाया उससे आपको जो फूड पॉइजनिंग हुई तो आपको इन्फ्लामेशन हो जाएगा। कई बार किसी न किसी प्रकार के इन्फेक्शन में पेट में इन्फ्लामेशन हो जाएगा। आपको डॉक्टर आपको बोलेगा कि आपकी छोटी आंत में सूजन है, आपकी बड़ी आंत में सूजन है। इस प्रकार से आप देखेंगे तो आपको पेट में सूजन की शिकायत बता दी जाएगी। दोस्तों ये जो सूजन होती है इसमें इसी प्रकार के लक्षण होते हैं इन्फ्लामेशन के जो बेलाडोना मेडिसिन में पाए जाते हैं। तो ऐसे केसेस में यदि पेट में मरोड़ उठ रही हो, पेट में जलन हो रही हो, पेट में इन्फ्लामेशन के कारण लूज मोशन हो रहा है, तो दोस्तों एट्रोपा बेलाडोना तुरंत ही इस चीज को कवर करती है। खासकर इसमें बेलाडोना भी थ्री एक्स पोटेंसी में मिली हुई है। तो जैसा कि आपने देखा, हमने आपको बताया कि यदि आपकी जीवन शैली अनियमित है, आपका खान पान अनियमित है, आप मार्केट का फास्ट फूड बहुत खा रहे हैं, जॉब के कारण आप खाना टाइम पे नहीं खा पा रहे हैं, फास्ट फूड का ज़्यादा सेवन कर रहे हैं, अल्कोहल का ज़्यादा सेवन कर रहे हैं, चाय का ज़्यादा सेवन कर रहे हैं, किसी भी कारण से आपको पेट संबंधी दिक्कतें हो रही है, पेट में अफारा हो, इंडाइजेशन हो, अल्सर्स हो रहे हो, लूज मोशन लग रहा हो, डिसेंट्री हो रही हो, कोलिक हो रहा हो, कोई भी समस्या दोस्तों, तो चारों दवाएं इन सभी समस्याओं को कंट्रोल करने वाली है। और ये देखा गया है कि यदि आपको एक्यूट कंडीशन है तो आपको एक दो दिन में इसका रिजल्ट मिल जाता है, किंतु यदि दोस्तों आपको क्रोनिक कंडीशन है, आप काफी लंबे समय से परेशान हैं पेट संबंधी समस्याओं से, तो मेरा आपको सजेशन रहेगा कि आप इस मेडिसिन को कंटिन्यू लगभग दो महीने तक यूज करें। दो महीने तक आप यूज करेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी समस्याएं धीरे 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 गायब होने लगेंगी। दो महीने तक यूज करने के बाद जब आपको फायदा लग जाए, आपको इसको सडनली बंद नहीं करना है, आपको इसको टेप ऑफ करना है, मतलब धीरे धीरे बंद करना है। यदि आपने दो महीने तक इसको कंटिन्यू लिया, आपको पूरी तरह से फायदा लग जाता है, तो आपको इसकी डोज कम करना है। डोज कम करते करते अंतराल बढ़ाते बढ़ाते इसे बंद करना है, तो आपके जो लक्षण है वो वापस रीअपियर नहीं होंगे। दोस्तों बात करते हैं इसकी डोज की, तो जनरली इसको पंद्रह से बीस बूंद सुबह, दोपहर और रात, दिन में तीन बार आधा कप पानी के साथ आपको देना है, जो मरीज पेट संबंधी समस्याओं से परेशान है। ध्यान रहे, कोई भी होम्योपैथिक दवा बिना डॉक्टर की देखरेख के यूज ना करें। तो आप इस मेडिसिन को यूज करें। इसके प्राइस की बात करूं तो थर्टी एम एल का ये पैक वन फोर्टी फाइव रुपीज का आता है, जो आपको मार्केट में मेरे ख्याल से बहुत सारी जगह पर इजीली अवेलेबल हो जाएगा। यदि आपको अवेलेबल नहीं होता है तो आप इसे हमसे भी बुला सकते हैं। दोस्तों ldd bioscience कंपनी की ये जो दवा है, वैसे तो ये अकेले ही बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, परंतु कई सारे मरीज जो क्रोनिक केसेस से परेशान होते हैं उनमें हमने हमारी दो दवाएं और साथ में दी, जो हमने बहुत सारे मरीजों पर प्रैक्टिस के बाद उनको जो है हमने एक फार्मूला बनाया है। तो इसमें हम क्या करते हैं, हमारा पर्सनली मानना ये है कि आपका पेट तब तक खराब नहीं हो सकता जब तक आपका लीवर कहीं ना कहीं गड़बड़ ना हो। तो हम दोस्तों क्या करते हैं कि जो हमारे पास क्रोनिक पेशेंट आते हैं पेट संबंधी समस्याओं के, उन्हें साथ में ये दो ग्लोब्यूल्स की ड्रॉप जरूर देते हैं। चूंकि मैंने आपको बताया कि क्रोनिक पेशेंट को लगातार दो महीने तक इस दवा का सेवन करना चाहिए, तो हम ये मेडिसिन भी लगातार दो महीने कंटिन्यू चलाते हैं। इसमें होता क्या दोस्तों कि ये एक जो फाइल है ये पंद्रह दिन चलती है। ये फाइल लीवर की मेडिसिन से बनी हुई है। इसमें लीवर की हमने तीन मेडिसिन डाली है जो लीवर को सही काम करने के लिए प्रेरित करती है, जिसमें से एक मेडिसिन का नाम है चेलिडोनियम।
दोस्तों इसके अलावा ये जो दूसरी फाइल है इसमें हमने ऐसी मेडिसिन डाली है जो आपके नर्वस सिस्टम पर एक्ट करती है। कई बार ये देखा गया है कि आप पेट संबंधी समस्याओं में पेट की दवाई दे रहे हैं किंतु उसका कनेक्शन ब्रेन से होता है। जैसे आप देखेंगे, मैं आपको एक उदाहरण बताता हूं कि ऐसे सभी लोग जो काफी लंबे समय से मास्टरबेशन की समस्या से परेशान है, मास्टरबेट करते आ रहे हैं, उनका दोस्तों पूरा नर्वस सिस्टम बेकार हो जाता है। इस नर्वस सिस्टम के बेकार होने के कारण उसका पेट भी सही तरीके से काम नहीं करता। आप देखेंगे कि यदि आपको आईबीएस की शिकायत है तो उसके पीछे कहीं ना कहीं आपको हिस्ट्री मिलेगी कि आपने बहुत लंबे समय तक मास्टरबेशन किया है। तो इस प्रकार जब हमने अपने मरीजों को देखा तो तीन मेडिसिन जो ब्रेन पर एक्ट करती है परंतु जिनका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता, उन्हें हमने इस मेडिसिन में डाला, इस ग्लोबुल्स में डाला। और दोस्तों उसमें से एक मेडिसिन इग्नेशिया, बाकी की दो मेडिसिन मैं नहीं बता पाऊंगा। तो इस प्रकार से हमने एक लीवर का और एक ब्रेन पर डायरेक्ट असर करने वाले, नर्वस सिस्टम को सुधारने वाला, पुरानी गलतियों को दूर करके पेट के अंदर जो तंत्रिकाएं हैं उन्हें मजबूत करने वाला कॉम्बिनेशन बनाया और साथ में ये मेडिसिन हम ये दो महीने देते हैं। दोस्तों बात करते हैं इसके प्राइस की, तो 145 की एक ड्रॉप है, चार ड्रॉप आपको पड़ती है चार बॉटल, क्योंकि 15 दिन एक बॉटल चलती है। दो महीने यदि आप कंटिन्यू लेते हैं तो चार बॉटल लगभग आपको फाइव एट्टी, पाँच सौ अस्सी रुपए की पड़ती है। ये एक फाइल हम सौ रुपये चार्ज करते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से चार फाइल और चार फाइल, ये आठ फाइल जो है लगातार दो महीने का ये पूरा कोर्स होता है। और ये जो है चार चार आठ, आठ सौ और पाँच सौ अस्सी, तेरह सौ अस्सी रुपये की टोटल ये दवाई होती है, किंतु हम इसे नौ सौ पचास रुपये में हमारे सभी मरीजों को अवेलेबल कराते हैं। तो आप चाहें तो किसी भी मेडिकल स्टोर से ये मेडिसिन ट्राई कर सकते हैं, परंतु यदि आप अपने पेट का क्रोनिक किसी समस्या से आप परेशान हैं उसका इलाज करवाना चाहें तो ये मेडिसिन हमसे नीचे लिखे नंबरों पर कांटेक्ट करके बुला सकते हैं। नौ सौ पचास रुपए का दोस्तों ये दो महीने का पूरा कोर्स है। इसमें आपको किसी भी प्रकार का एक्स्ट्रा चार्ज अलग से नहीं लगेगा। नौ सौ पचास रुपए के बाद आपका पैकिंग का या आप तक पहुंचाने का सारी जिम्मेदारी दोस्तों हमारी होती है। परंतु एक बात ध्यान रखें, ये मैं आज के रेट के हिसाब से बोल रहा हूं। कई बार हमारे पुराने पेशेंट बोलते हैं सर आपने इतना रुपये बताया था, तो यदि मेडिसिन के चार्ज बढ़ जाते हैं दोस्तों तो वो हमें बढ़ाना मजबूरी होती है, परंतु आज के समय के हिसाब से नौ सौ पचास रुपये में हम इसे आप तक प्रोवाइड करवाएंगे। आप यदि पेट की समस्या से परेशान है तो इन्हें एक बार यूज करके देखिए और ldd bioscience कंपनी की ये दवा तो आप यूज करके देखिए और नीचे एक कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए कि आपको इसके कैसे रिजल्ट मिल रहे हैं। दोस्तों उम्मीद करूंगा वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।